हेलो प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका बैरियन पर। मेरा नाम है Mahendra Singh, मैं हूं आपका फिजिक्स एजुकेटर। लास्ट 15 डेज आपके पास बचे हुए हैं और इन 15 दिनों के लिए मैं आपको अलर्ट करने आया हूं। बोलेंगे सर आप अलर्ट करके डरा रहे हो क्या? नहीं, डरा नहीं रहा हूं। कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको फोकस में लाना जरूरी है ताकि इन 15 डेज में हम मैक्सिमम प्रोडक्टिव हो सके, ताकि इन लास्ट 15 डेज में हम कुछ ऐसा कर सके जिससे हम जो रैंक चाहते हैं वो हासिल कर सकें, ड्रीम मेडिकल कॉलेज में पहुंच सकें। कुछ बच्चों ने मुझे अभी रिसेंटली मैसेज किया था, बताया कि फिजिक्स में कुछ खास पढ़ा नहीं, रिवीजन अभी तक हुआ नहीं, फॉर्मूले याद रहते नहीं, ऐसे में फिर 130 प्लस अगर स्कोर करना है फिजिक्स में तो कैसे किया जाए। अब देखो 15 दिनों में कोई जड़ी बूटी तो है नहीं जिसे घोल कर पिला दी जाए और आपका काम हो जाए। बेटा मेहनत तो करनी पड़ेगी। अब जब समय आपके पास कम है तो काम आपको ज्यादा करना पड़ेगा। तो क्या आप ज्यादा काम करने के लिए तैयार हैं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना हैशटैग हसल विथ माही भैया। अगर आप हसल करने के लिए तैयार हैं तो आप हासिल करने के लिए भी तैयार हैं, ठीक है। तो बच्चों आज का ये वीडियो आप सभी NEET 2023 और 2024 एस्पिरेंट्स के लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि लास्ट मिनट पर प्रिसाइज नोट्स अगर आपके पास हो, क्रिस्प इंफॉर्मेशन अगर आपके पास हो, सारे कॉन्सेप्ट सारे फॉर्मूलाज एक जगह पर अगर आपको मिल जाए तो फिर आपका सिलेक्शन पक्का हो सकता है। मैं देख रहा हूं इस पॉइंट ऑफ टाइम पर कई सारे बच्चे प्रॉपर रिवीजन नहीं कर पा रहे हैं, जबकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कम से कम 3 बार रिवीजन अभी भी आप कर सकते हो इन आखिरी के 15 दिनों में। अगर आप रोजाना खुद से 2 घंटा अपने लिए कमिट करते हो कि 2 घंटा मैं फिजिक्स को दूंगा, इससे ज्यादा अगर आप नहीं भी देते हो तो भी आपका काम बहुत अच्छा हो सकता है बच्चों, क्योंकि physics is all about memory. ज्यादातर के क्वेश्चंस जो हैं वो फॉर्मूला बेस्ड आते हैं। आप पिछले साल, पिछले 4-5 सालों के प्रिंट्स को अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो my dear friends, मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूं? मैं आपके लिए एक ऐसा तोहफा लेकर आया हूं जिसे पाकर आप निश्चित तौर पर कहेंगे ये वर्ल्ड बेस्ट तोहफा है। इससे बेहतर फिजिक्स के नोट्स आपको नहीं मिल सकते, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि मैंने खुद इन नोट्स पर मेहनत करी है। और केवल नोट्स नहीं है, इन नोट्स के नीचे उस पर्टिकुलर चैप्टर के most expected questions with their solution है। तो अगर आपने केवल इन नोट्स को रीड कर लिया, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया जो इन नोट्स के साथ है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इतना 2 घंटे में इतना काम आपका हो जाएगा। मैं आपको ऑर्डर भी बता देता हूं कि किस ऑर्डर में आपको करना है। पहले मॉडर्न फिजिक्स कंप्लीट कर लो, फिर यूनिट्स एंड मेजरमेंट कर लो, फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी कर लो, फिर थर्मल फिजिक्स कर लो, फिर kinematics 1D 2D circular motion work energy power कर लो, फिर मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, फिर ईएमआई। बाद में अगर आपके पास समय बचता है तो फिर जितने भी बचे हुए चैप्टर्स हैं, एटलीस्ट रिवीजन तो सारे चैप्टर्स का करके जाना ही है आप लोगों को। अब मैं बताता हूं क्या खासियत है नोट्स की।
और कहां पर मिलेंगे बेटा? तो इस तरह से आपको टेलीग्राम चैनल पर Mahi sir के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। इस टेलीग्राम चैनल पर जाकर जब आप यहां पर देखेंगे किसी भी एक चैप्टर को ओपन करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ग्रेविटेशन ओपन किया बेटा, तो यहां पर ओपन लिंक पे क्लिक करोगे तो नोट्स आपके सामने खुल जाएंगे। इतने खूबसूरत ये नोट्स हैं कि आपको देखकर नेक्स्ट लेवल आनंद आने वाला है। आप देखो जरा, हैंड रिटन नोट्स है बेटा, मैंने खुद लिखे हैं। एक एक छोटी से छोटी बात का मैंने इसमें ध्यान रखा हुआ है। हर एक फॉर्मूले को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कैसे इस फॉर्मूले को यूज करना है। तो ये सारी चीजें अगर आपको मिल रही हैं तो मुझे नहीं लगता कि एक चैप्टर को रिवाइज करने में 15 से 20 मिनट से ज्यादा समय आपका जाने वाला है। तो 15-20 मिनट में अगर आप एक चैप्टर रिवाइज कर लोगे तो दिन भर में आप कम से कम 3 से 4 चैप्टर आराम से रिवाइज कर सकते हो। और इनके नीचे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यहां पर है बेटा उस चैप्टर के। जैसे आप ग्रेविटेशन में देखो तो ग्रेविटेशन के जितने भी बेस्ट क्वेश्चंस है जिससे पूरे ग्रेविटेशन के कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे वो सारे के सारे यहां पर सॉल्व किए हैं उसके जस्ट नीचे। तो क्या आप इन नोट्स को एक बार पढ़ नहीं सकते? क्या आप अपने आप को डॉक्टर बनाने के लिए इतनी सी मेहनत नहीं कर सकते? तो बहुत जरूरी है ना। ऐसा मैंने आपको एक ग्रेविटेशन का दिखाया और मैं आपको दिखाता हूं ग्रेविटेशन के अलावा चलो किसका देखना आपको, तो आप यहां पर ड्यूअल नेचर न्यूक्लियाई, यहां पर current electricity, moving charges and magnetism, फिर ईएमआई एंड एसी। अब देखो मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म ये दिखाता हूं आपको। इस मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म की आज रात को 10 बजे मैं पूरी क्लास भी लेने वाला हूं, जिसमें 5 चैप्टर्स हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म के दोनों chapters, magnetic force, magnetic field, उसके बाद में अर्थ मैग्नेटिज्म, उसके बाद में हम करेंगे बेटा ईएमआई और एसी। ये 5 चैप्टर हम आज कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि 30 नंबर की फिजिक्स तो मैं आज आपको कवर करा रहा हूंगा, ठीक है। रात को 10 बजे मैं लिंक आपको शेयर कर दूंगा इसी टेलीग्राम चैनल पर। तो ये टेलीग्राम चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए, फटाफट से इसको ज्वाइन करो, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म के कितने खूबसूरत नोट्स यहां पर हैं, हैंड रिटन नोट्स है बेटा। ये इतने गजब के नोट्स है जिनको खाली रीड करते हुए ही आप लोगों को हर एक बात पता चल जाएगी। इन नोट्स के नीचे भी आपको यहां पर मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे, as you can see that, ठीक है। यहां पर आपको दिख रहे हैं सारे के सारे नोट्स बेटा, सारे के सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। तो आप फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, मोस्ट एक्सपेक्टेड चैप्टर्स की सीक्वेंस को तैयार करो, पहले किसको रिवाइज करना है, बाद में किसको रिवाइज करना है। आप चाहें तो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सीक्वेंस में रिवाइज कर सकते हो, और आप चाहें तो उन चैप्टर्स को पहले रिवाइज कर सकते हैं जिनमें आप ज्यादातर के क्वेश्चंस गलत कर रहे हो। अभी मॉक टेस्ट दे रहे होंगे ना, ऑल इंडिया मॉक टेस्ट, तो जिन जिन मॉक टेस्ट में आप गलती कर रहे हो, जिन जिन टॉपिक्स में आप गलती कर रहे हो, उनको ज्यादा रिवाइज करो, उनके क्वेश्चंस ज्यादा सॉल्व करो बेटा, ठीक है। So this is all from my side. I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगा, आपकी प्रिपरेशन में बूस्ट लेकर आएगा, ये नोट्स आपको हेल्प करेंगे। सो, क्या आप तैयार हैं हसल करने के लिए? तो हैशटैग हसल विथ माही भैया कमेंट जरूर करके जाइएगा, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर देना। Wish you all the very best, bye bye, take care.